Hey guys, welcome to Only Civils Guru. I hope you are doing well. आप सभी अच्छे होंगे और अच्छे से प्रिपरेशन तैयारी अपनी कर रहे होंगे और करते रहिएगा। तो गाइस ये DNA बना रहे हैं हम, ये अभी न्यू एनालिसिस शुरू किया है हमने, छ-, पंद्रह December से स्टार्ट किया है ये। और ये DNA है आपका daily news analysis. It's very very important current affairs जो हम इसमें कवर करते हैं और नेक्स्ट कवर करते रहेंगे आपके लिए गाइस। ये सारे एग्जाम्स के लिए, जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम हैं उनके लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये 26 December 2021 का वीडियो है डेली Current affairs से। हमने बहुत सारे रिसोर्सेज से, बहुत सारी चीज़ों से करंट्स जो है उठाए हैं और वहाँ से आपको एक परिपक्व यानी कि एक मैच्योर वीडियो बनाया है। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। सामाजिक, अ, एक मिनट गाइस, सामाजिक न्याय 2021 के लिए पर्यावरण यानी कि जो इन्वायरमेंटलिस्ट हैं डॉक्टर अनिल प्रकाश जोशी को हाल ही में किस अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो सामाजिक न्याय वेत्ता जो है 2021 के लिए उनकी बात हो रही है। डॉक्टर अनिल प्रकाश जोशी को दोस्तों मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड से सम्मानित किया गया है। कौन सा है? आंसर is सी, यानी कि मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड किसको दिया गया है? डॉक्टर अनिल प्रकाश जोशी को दिया गया है दोस्तों। इसके साथ हमने एक्सप्लेनेशन भी दिया गया इस, तो आप प्लीज़ पढ़ते रहिएगा और आंसर्स करते रहिएगा आप कमेंट बॉक्स में, और उसके बाद आप वीडियो को शेयर भी करते रहिएगा, शेयर करते रहिए अपने दोस्तों के साथ, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुंच जाए। तो सामाजिक न्याय 2021 के लिए पर्यावरणविद जो हैं, जो इनको इन्वायरमेंटलिस्ट बोलते हैं, डॉक्टर अनिल प्रकाश जोशी को हाल ही में मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड से सम्मानित किया गया है। अर्थ शॉट प्राइज के विजेता विद्युत मोहन और उत्तराखंड की एक युवा पर्यावरण कार्यकर्ता रिद्धिमा पांडे भी इस पुरस्कार से सम्मानित किए गए हैं। अर्थ शॉट जो है उसके प्राइज के विजेता हैं कौन? विद्युत मोहन। ठीक है गाइस, तो सारी जो इन्फॉर्मेशन है उसको अच्छे से कलेक्ट करिएगा और 2 से 3 बार इस वीडियो को पढ़िएगा। ठीक है, नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन नंबर 2 है, इनमें से किस राज्य के पर्यटन और पर्यावरण मंत्री आदित्य ठाकरे ने, आदित्य ठाकरे ने बस यात्रा के लिए चलो मोबाइल ऐप, कौन सा? चलो मोबाइल ऐप और स्मार्ट कार्ड लॉन्च किया गया है, स्मार्ट कार्ड लॉन्च किया है। तो ये कौन है? तो जो आदित्य ठाकरे हैं दोस्तों, वो महाराष्ट्र सरकार के क्या हैं? राज्य के पर्यटन और पर्यावरण मंत्री हैं। तो ये महाराष्ट्र सरकार के द्वारा ये चलो मोबाइल ऐप और स्मार्ट कार्ड लॉन्च किया गया है। तो आंसर is B, यानी कि महाराष्ट्र सरकार द्वारा। ठीक है, इसके बाद महाराष्ट्र के पर्यटन और पर्यावरण मंत्री, आप पढ़ सकते हो, पूरा एक्सप्लेनेशन दिया है, it's very not important, तो मैं आपको नहीं पढ़ रहा हूँ, आप पॉज करके वीडियो पढ़ सकते हो। क्वेश्चन नंबर 3 है गाइस, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद ने किस देश की सहायता प्राप्त करने के लिए एक प्रस्ताव अपनाया है? क्या है? एक प्रस्ताव अपनाया है। तो ये कौन सा प्रस्ताव है गाइस? ये बात कर रहे हैं हम किसकी? संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की। तो ये अफगानिस्तान के लिए आंसर हो गया आपका सी, यानी कि अफगानिस्तान के लिए सुरक्षा परिषद ने उसकी देश की सहायता करने के लिए एक प्रस्ताव को अपनाया है। तो यह संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद ने बुधवार को सर्वमत से एक प्रस्ताव पारित करते हुए बेहद कठिन हालात में गुजर बसर कर रहे अफगान नागरिकों तथा बुनियादी सहायता पहुंचाने का मार्ग प्रशस्त कर दिया है। इस प्रस्ताव के तहत राहत आवश्यकताओं को पूरा करना संभव होगा और सहायता धनराशि को तालिबान, ये तालिबान नहीं, तालिबान के हाथों में जाने से रोका जा सकेगा गाइस। तो जो हमारी यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली है उसने किसके लिए प्रस्ताव पारित किया है? अफगानिस्तान के लिए, अफगानिस्तान के नागरिकों के लिए गाइस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चार, आर्मी सिक्योर एजेंसी, एक minute, army secure indigenous messaging application की बात हो रही है गाइस, ठीक है। Army secure indigenous messaging application को किसके द्वारा लॉन्च किया है गाइस? ये हमारी भारतीय सेना आर्मी द्वारा ये army secure indigenous messaging application launch किया गया है, जिसे बोलते हैं ए एस आई, क्या बोलते हैं? A S I G M A guys, sigma, sigma बोल सकते हैं आप इसे। आर्मी सिक्योर इंडिजिनेशन यानी कि इंडाइजिनेशन मैसेजिंग एप्लीकेशन है गाइस, ठीक है। तो भारतीय सेना ने army secure indigenation messaging application नाम की एक समकालीन मैसेजिंग एप्लीकेशन का शुभारंभ किया, जो एक नई पीढ़ी का अत्याधुनिक वेब आधारित एप्लीकेशन है। इस ऐप को सेना के कोर ऑफ सिग्नल्स के अधिकारियों की टीम द्वारा पूरी तरह से इन हाउस यानी कि मेक इन इंडिया विकसित किया गया है, यानी कि मेक इन इंडिया के अंडर में विकसित किया गया है। सेना की रियल टाइम डाटा और ट्रांसफ़र और मैसेजिंग आवश्यकता को पूरा करेगा यह ऐप। यह भारत सरकार को मेक इन इंडिया पहल के अनुरूप बनाया गया है और ये मेक इन इंडिया को ये मजबूती प्रदान करेगा कौन? एसिग्मा ऐप, ठीक है गाइस, ठीक है दोस्तों। देखो क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच, निम्नलिखित में से किस विधवा ने हाल ही में धर्म की स्वतंत्रता के अधिकार का संरक्षण विधेयक 2021 पारित किया है? ये किसकी बात कर रहे हैं? फ्रीडम ऑफ रिलीजन, धर्म की स्वतंत्रता के अधिकार का संरक्षण विधेयक। तो दोस्तों ये है कर्नाटक सरकार। ये कर्नाटक सरकार ने धर्म की स्वतंत्रता के आधार का जो है संरक्षण विधेयक को पारित किया है। कर्नाटक की विधानसभा ने क्या है दोस्तों, पारित किया है। तो आप एक्सप्लेनेशन भी पढ़ सकते हैं, अच्छे से पढ़ के जाइएगा और एक से दो बार, जब दो से तीन बार वीडियो पढ़ेंगे तो आपके माइंड में विद इमेजिनेशन ये अच्छी तरीके से बैठ जाएगा। तो कर्नाटका विधानसभा ने हाल ही में धर्म की स्वतंत्रता के अधिकार का संरक्षण विधेयक 2021 पारित किया, जिसे धर्मांतरण विरोधी बल सॉरी बिल है गाइस, धर्मांतरण विरोधी बिल के नाम से भी जाना जाता है। यानी कि जो धर्म को रिलीजन ट्रांसफॉर्मेशन करा देते हैं उनके लिए रोका जाएगा, यानी कि ऐसा नहीं कराएंगे आप, किसी भी रिलीजन में ट्रांसफ़र नहीं कराएंगे आप, ज़बरदस्ती या फोर्सफुली करा देते हैं, ये उस तरीके का बिल है। इस विधेयक के तहत कोई दोषी पाया जाता है, यानी आप ज़बरदस्ती या किसी को प्रताड़ित करें या किसी भी तरीके से किसी के धर्म या रिलीजन को कन्वर्ट कर रहे हैं, तो क्या होगा, आपको तीन से पाँच साल की कैद और पच्चीस हज़ार रुपये जुर्माने का प्रावधान है गाइस। तो ये किसने किया है? आंसर हो गया ये कर्नाटक विधानसभा द्वारा। ठीक है गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स है, बात कर रहे हैं भारतीय किशोरी अनाहत सिंह, भारतीय किशोरी अनाहत सिंह अमेरिका में जूनियर स्क्वैश ओपन जीतने वाली कौन सी भारतीय महिला बन गई हैं? ये दोस्तों पहली महिला बन गई हैं, option A is right answer, यानी कि पहली महिला बन गई है अनाहत सिंह अमेरिका में, जिन्होंने जीन, जूनियर स्क्वैश ओपन जीत लिया है गाइस। ठीक है, आप एक्सप्लेनेशन अपने तरीके से पढ़ सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन है गाइस, क्या है क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्नलिखित में से किस बॉलीवुड अभिनेता ने हाल ही में अपनी पहली किताब बैचलर डैड का विमोचन किया? तो ये बैचलर डैड जो बुक है दोस्तों किसकी है? तुषार कपूर की। Option is B, B option is right answer. तो बैचलर डैड किसकी है? तुषार कपूर की, यानी कि तुषार कपूर ने बैचलर डैड अपनी पहली किताब को क्या है, इसका विमोचन किया है गाइस। ठीक है, आप इसका भी पढ़ सकते हो गाइस कि सिंगल फादर होने के अपने सफ़र को साझा किया इन्होंने इस बुक में। अभिनेता ने अपनी पहली किताब बैचलर डैड में थोड़ा अपरंपरागत रोड टू फादरहुड की अपनी यात्रा को पूरी तरीके से एक्सप्लेन किया है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर आठ गाइस क्या है दोस्तों, इनमें से किस देश की जगह यूनिकॉर्न को मेजबानी करने वाला तीसरा देश, तीसरा शीर्ष देश बन गया है? किसकी जगह? यूनिकॉर्न की मेजबानी करने वाला दोस्तों, तो यह United Kingdom. Answer is B, B is the right answer, यानी कि बी राइट आंसर है। यूनाइटेड किंगडम जो है दोस्तों क्या है, यूनिकॉर्न की मेजबानी करने वाला तीसरा शीर्ष देश बन गया है। भारत हाल ही में यूनाइटेड किंगडम की जगह यूनिकॉर्न की मेजबानी करने वाला तीसरा शीर्ष देश बन गया है। हुरुन रिसर्च इंस्टीट्यूट के द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार अमेरिका और चीन जो पहले दो रैंक पर काबिज हैं, बहुत आगे हैं। यूनिकॉर्न ब्रह्मांड के चौहत्तर प्रतिशत हिस्से में अमेरिका और चीन है। तो अगर हम बात करें, ये ऑप्शन थोड़ा गलत है गाइस, हाल ही की बात कर रहे हैं ये, भारत इनमें से किस देश की जगह, तो सही है ऑप्शन यूनाइटेड किंगडम की जगह, आंसर इज बी. ठीक है, अच्छे से पढ़ेगा क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर नौ, सैफ, यानी कि ये बात सैफ चैंपियनशिप की बात हो रही है। सैफ अंडर नाइनटीन महिला चैंपियनशिप दो हज़ार इक्कीस किसने जीता दोस्तों? तो ये जीता है बांग्लादेश ने, यानी कि answer A option is right, यानी कि बांग्लादेश ने सैफ अंडर नाइनटीन महिला चैंपियनशिप दो हज़ार इक्कीस जीत लिया है।
बांग्लादेश की जो महिला टीम है दोस्तों, उसने फाइनल में भारत, याद रखना इंडिया को हराया इन्होंने, हराकर सैफ अंडर नाइनटीन महिला चैंपियनशिप जीता है। बांग्लादेश की शाहिदा अख्तर रिपा ने टूर्नामेंट में सर्वाधिक गोल किए। उन्होंने सबसे मूल्यवान खिलाड़ी यानी कि मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर का पुरस्कार भी मिला है। किसको? शाहिदा अख्तर रिपा को दोस्तों। 2021 का जो सैफ अंडर 19 महिला चैंपियनशिप जो है उसका दूसरा ये संस्करण था गाइस। किसने जीता? बांग्लादेश ने इंडिया को हराकर जीता है गाइस। ठीक है, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, किस भारतीय खिलाड़ी ने यूरोपियन देश मोंटेनेग्रो में हुई स्कीइंग की अंतर्राष्ट्रीय, स्कीइंग की बात कर रहे हैं ये, स्कीइंग की प्रतियोगिता में ब्रॉन्ज मेडल जीत लिया है? यह दोस्तों आंचल ठाकुर। कौन है? Aanchal Thakur, option is B. यानी हिमाचल प्रदेश में मनाली की रहने वाली, मनाली बहुत ही अच्छा जगह है, तो हिमाचल प्रदेश में मनाली की रहने वाली आंचल ठाकुर ने एक बार फिर से देश का नाम रोशन किया है। उन्होंने यूरोपियन देश मोंटेनेग्रो में हुई अंतर्राष्ट्रीय स्कीइंग प्रतियोगिता में कांस्य पदक, कौन सा पदक? पदक दोस्तों ब्रॉन्ज, ब्रॉन्ज पदक जीत लिया है और देश व प्रदेश का मान यानी गौरव गौरवान्वित किया है। इससे पहले आंचल ठाकुर ने 2018 में देश को स्कीइंग में पहला अंतर्राष्ट्रीय मेडल दिलाया गया है। ठीक है, आंचल ठाकुर जो है हिमाचल प्रदेश से। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है 25 December है दोस्तों, 25 December 2021 को पंडित मदन मोहन मालवीय की निम्न में से कौन सी जयंती मनाई गई? 25 December 2021 को सुशासन दिवस भी मनाया जाता है। तो ये मदन मोहन मालवीय की कौन सी जयंती थी? 160वीं। आंसर इज डी, 160वीं, यानी कि काशी हिंदू विश्वविद्यालय बीएचयू के संस्थापक भारत रत्न, भारत रत्न भी मिल चुका है इनको, पंडित मदन मोहन मालवीय जी की 160वीं जयंती मनाई गई दोस्तों। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 12, स्वास्थ्य सेवाएं उपलब्ध कराने हेतु किस राज्य में मुख्यमंत्री वायु स्वास्थ्य सेवा एयर एम्बुलेंस की शुरुआत की? दोस्तों मुख्यमंत्री वायु स्वास्थ्य सेवा एयर एम्बुलेंस की किसमें? यह उड़ीसा में की गई। ऑप्शन इज सी, यानी कि राइट आंसर क्या है इसका? सी, उड़ीसा में। चिकित्सा के क्षेत्र में उड़ीसा सरकार ने एक युगांतरकारी कदम उठाया। जल्द चिकित्सा के लिए गंभीर मरीजों को अब एयर एम्बुलेंस की सेवा मुहैया कराएगा कौन? उड़ीसा। यानी उड़ीसा के जो मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने सोमवार को हवाई स्वास्थ्य सेवा की शुभारंभ किया दोस्तों। ठीक है, क्वेश्चन नंबर क्या है? 13। अप्रैल 2022 से 100% साक्षरता यानी कि लिटरेसी के लिए केंद्र सरकार ने किस अभियान की शुरू करने की घोषणा की है? किसने की है? केंद्र सरकार ने। देखो एक एक पॉइंट को अच्छे से रीड आउट करेंगे आप, समझेंगे तो आप अच्छे से एग्जाम में कर पाएंगे। तो 100% साक्षरता के लिए केंद्र सरकार ने किस अभियान की शुरू करने की घोषणा की है? तो यह है दोस्तों नव भारत साक्षरता अभियान, यानी कि option is B, B is right answer. तो नव भारत साक्षरता अभियान चलाने की 2022 में, अप्रैल 2022 में 100% लिटरेसी रेट लाने के लिए ये योजना शुरू की है। तो सरकार ने शत प्रतिशत साक्षरता के लिए लक्ष्य को हासिल करने के लिए अप्रैल 2022 से नव भारत साक्षरता अभियान शुरू करेगी, जिसके लिए कैबिनेट नोट का अंतिम रूप दिया जा रहा है गाइस। ठीक है दोस्तों, इस अभियान के तहत ऑनलाइन और ऑफलाइन माध्यम से देश में 15 वर्ष या इससे अधिक आयु वर्ग के 5 करोड़ जो निरक्षर लोग हैं, यानी कि जिनको, जिनकी साक्षरता जीरो है, जो साक्षर नहीं है, उसको दायरे में लाने का लक्ष्य रखा, रख, रखा गया है। जो 5 करोड़ निरक्षर लोग हैं, कितने? 5 करोड़ 15 वर्ष से अधिक आयु के दोस्तों। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, दक्षिण अफ्रीका की सर्वोच्च न्यायिक पीठ में किस भारतीय मूल के न्यायाधीश को नियुक्त किया गया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। ये कौन है? Narendra Jodi Kollapen. Answer is C, C is the right answer. यानी कि नारेंद्र जोड़ी कोल्लापन को दक्षिण अफ्रीका की सर्वोच्च न्यायिक पीठ में क्या है, न्यायाधीश यानी कि जज नियुक्त किया गया है दोस्तों। ठीक है, 25 December 2021 को भारतीय मूल के नरेंद्र जोड़ी कोल्लापन को दक्षिण अफ्रीका की सर्वोच्च न्यायिक पीठ संवैधानिक अदालत में नियुक्त किया गया है। तो दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति सिरिल रामफोसा ने शुक्रवार को 64 वर्षीय कोल्लापन को और रामाका स्टीवन मोथापा को नियुक्ति की घोषणा की दोस्तों। ठीक है, last question of the day, किस देश ने 2021 में तुर्कमेनिस्तान से गैस की खरीद दोगुना की है? कौन सा ऐसा देश है? तो ये तुर्कमेनिस्तान से दुगनी गैस खरीदने वाला देश कौन है? रूस। आंसर इज बी, यानी कि B option is right answer. रूस ने तुर्कमेनिस्तान से गैस की खरीद को दुगना कर दिया है दोस्तों। यानी बढ़ती वैश्विक मांग के बीच रूस ने इस वर्ष तुर्कमेनिस्तान से प्राकृतिक गैस की खरीद दोगुनी कर दी। रूसी राजदूत अलेक्जेंडर ब्लोखिन जो है, रूस के अनुसार उन्होंने बताया कि हम तुर्कमेनिस्तान से लगभग 10 बिलियन क्यूबिक मीटर गैस को आयात किया जाएगा, यानी कि इंपोर्ट किया जाएगा। चीन ने रूस को शीर्ष निर्यात गंतव्य के रूप में बदल दिया है। किसने? चीन ने। तुर्कमेनिस्तान एक पाइपलाइन बनाने के लिए काम कर रहा है जो अफगानिस्तान, पाकिस्तान और भारत को गैस क्या करेगा, प्राप्त कराएगा। गैस पंप नहीं, गैस प्राप्त करेगी, ये गैस पंप करेगी। ठीक है, ये है तापी। तापी जो है एक गैस पाइपलाइन है जो तुर्कमेनिस्तान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान और इंडिया के बीच में क्या है, ये गैस को भेजेगी। यानी कि तापी जो योजना है ये गैस पाइपलाइन की योजना है इन चारों देशों के बीच में। तो गाइस आज के सारे क्वेश्चन हमने कंप्लीट कर लिए। अगर ये हमारा सेशन आपको पसंद आया तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। ठीक है गाइस, तो आगे बढ़ते हैं। देखो हमारे एक और इनिशिएटिव स्टार्ट किया है, यह है अभ्यास, यानी कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो वन लाइनर हैं, जो आपको हर एग्जाम के पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। ये कोशिश करके करेंगे हम जो हर पंद्रह मिनट के सॉरी पंद्रह क्वेश्चंस के बाद इसको रखा जाए।
क्वेश्चन नंबर एक इसमें है कि चार दिवसीय एग्रोविजन कृषि प्रदर्शनी का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये नागपुर में किया गया दोस्तों। दूसरा है, हाल ही में किसने ट्राइफेड वन धन क्रॉनिकल लॉन्च किया है? ये अर्जुन मुंडा जी ने किया है। क्या? ट्राइफेड वन धन क्रॉनिकल लॉन्च। तीसरा है, हाल ही में अमित शाह के द्वारा भारत दर्शन पार्क का उद्घाटन किसके द्वारा? अमित शाह जी के द्वारा कहाँ पर किया गया? ये दिल्ली में किया गया दोस्तों। कहाँ पर? दिल्ली में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की जयंती के उपलक्ष्य में सुशासन दिवस हर वर्ष 25 December को मनाया जाता है। इसकी शुरुआत कब से की गई दोस्तों? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये शुरुआत की गई 2014 से। कब से? 2014 से। श्रीनगर में नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, श्रीनगर में 126 साल पुराना सेंट ल्यूक चर्च को, सेंट ल्यूक चर्च कहाँ पर है पहले? श्रीनगर, जम्मू कश्मीर में। कितनी साल बाद पुनः खोला गया? तो ये 35 ईयर्स यानी कि 35 साल बाद दोबारा खोला गया गाइस। ठीक है दोस्तों, तो ये आपका आज का सेशन पूरी तरीके से खत्म हो गया। आई होप आपको सब पसंद आ रहा होगा। ये अभ्यास सेशन हमने शुरू किया है दोस्तों, एक अलग प्रयास है। सो प्लीज़ देखते रहिएगा और हमारे साथ बने रहिएगा और प्लीज़ लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा जिससे हमें थोड़ा एंगेजमेंट मिले। So now thank you for watching it and love you all guys.